फिनेंशियल लिटरेसी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आप अपनी Loan को रेगुलर इंटरवल पे एनालाइज करें और अगर ज़रूरत लगे तो उसे एक बैंक में से दूसरी बैंक में ट्रांसफ़र करें। Loan transfer के कई Benefits हो सकते हैं, जैसे कि आपको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल सकता है, आपकी Loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो सकता है, Loan का ईएमआई जो है यानी कि Loan की जो किस्त है वो कम हो सकती है, Loan का टेन्योर यहाँ पर कम हो सकता है, और अगर आपको ज़्यादा Loan की रिक्वायरमेंट है, टॉप अप Loan की रिक्वायरमेंट है तो वो मिल सकती है। और तो और यहाँ पर loan transfer करने का जो खर्चा है, जो एक्सपेंस है, वो भी नई Loan की कंपेरिजन में बहुत ही कम रहता है। तो आज के वीडियो में आप जानोगे कि loan transfer करने की सबसे ईजीएस्ट और सिंपलेस्ट प्रोसेस कौन सी है जिसे हम as a loan consultant use करते हैं और जिसका इस्तेमाल करके आप भी अपनी Loan को आसानी से ट्रांसफ़र कर पाओगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो loan transfer करने का सबसे पहला और इम्पोर्टेंट स्टेप है be clear with your requirement. कि आपको क्लियर रहना है कि आप अपनी Loan को क्यों ट्रांसफ़र कर रहे हो, कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करना है, कि आपको अपनी Loan की किस्त कम करनी है, कि आपको टॉप अप Loan की रिक्वायरमेंट है, क्यों आप अपनी Loan को ट्रांसफ़र करने के बारे में सोच रहे हो, उसके बारे में अगर आप क्लियर रहोगे तो आगे के सारे स्टेप आप इजीली कर पाओगे। तो ये सबसे पहला और इंपॉर्टेंट स्टेप है। नेक्स्ट स्टेप कौन सा है? नेक्स्ट स्टेप है अप्रोच योर एग्जिस्टिंग बैंक. यानी कि आपको अपनी Loan को ट्रांसफ़र करने से पहले एक अपॉर्चुनिटी, एक मौका देना है अपनी एग्जिस्टिंग बैंक को जहां पर आपकी Loan अभी चल रही है। अगर आप अपनी Loan को इसलिए ट्रांसफ़र करने के बारे में सोच रहे हो कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करना है, तो सबसे पहले आपको अपनी बैंक को बोलना है कि मेरा जो होम Loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सात प्रतिशत है, जबकि कॉम्पिटिटिव रेट ऑफ इंटरेस्ट जो सारी बैंक्स दे रही है वो है सिक्स पॉइंट फाइव परसेंटेज। तो क्या आप मेरी जो होम Loan है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करोगे? सबसे पहले आपको उनको पूछना है। और दस में से सात केस में आपकी जो एग्जिस्टिंग बैंक होती है वही आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट को कम कर देती है। और अगर आपको ज़्यादा अमाउंट की Loan की रिक्वायरमेंट, टॉप अप Loan की रिक्वायरमेंट है, तो भी आपको सबसे पहले अपनी बैंक को ही बोलना है। अगर आपकी बैंक ही आपकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी करती है तो उसमें आपको ऑलमोस्ट निग्लिजिबल एक्सपेंस लगेगा। लेकिन अगर आपकी बैंक नहीं मान रही है, आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसको वो पूरा नहीं कर पा रही है, तो आपको क्या करना है, आपको वो बैंक में जाके आपको फोरक्लोजर लेटर और लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट की रिक्वेस्ट देनी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। फोरक्लोजर लेटर एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कि जिसमें लिखा होता है कि आज की डेट में अगर मुझे मेरी अपनी Loan को क्लोज करना है तो मुझे कितने पैसे भरने पड़ेंगे अपनी बैंक में, मेरी आउटस्टैंडिंग Loan कितनी है वो लिखा होता है फोरक्लोजर लेटर में। और लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कि जिसमें ये लिखा होता है कि जिस टाइम पे मैंने अपनी Loan कराई थी उस टाइम पे मैंने अपनी प्रॉपर्टी के कौन-कौन से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स दिए थे। तो ये जो दोनों डॉक्यूमेंट्स है वो आपकी नई बैंक आपसे मांगेगी आपकी Loan को ट्रांसफर करने से पहले। और ये एक बार आप रिक्वेस्ट दोगे ये डॉक्यूमेंट्स की, उसके बाद पंद्रह से बीस दिन का टाइम लगाएगी आपकी बैंक ये दोनों डॉक्यूमेंट देने में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि स्टार्टिंग में ही आप वो रिक्वेस्ट दे दो। उसके बाद कौन सा स्टेप आएगा? उसके बाद का स्टेप है फाइंड मिनिमम थ्री कोटेशंस।
एटलीस्ट आपको तीन बैंक में से कोटेशंस निकालने हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो मेजर बैंक्स है उनकी वेबसाइट में जाके देखना है कि वो लोएस्ट कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी ऑफर कर रही है और उसमें से आपको कोई स्पेसिफिक बैंक चूज करनी है और वहां पर आपको अपने इनकम डॉक्यूमेंट्स बताने हैं और एटलीस्ट आपको तीन कोटेशंस निकालने हैं। सो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। उसके बाद क्या आएगा, डू कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। आपके पास तीन कोटेशंस है, उसके बाद आपको ये तीनों कोटेशंस को कंपेयर करना है और देखना है कि आप अगर अपनी Loan को ट्रांसफर करते हो तो उसका कितना कॉस्ट आएगा और उसका कितना आपको बेनिफिट मिलेगा। ये भी बहुत ही जरूरी स्टेप है। कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के बाद आप वो पोजीशन पे होंगे कि आप compare and finalise the bank, आप ये कंपेयर और फाइनलाइज कर पाओगे कि आपको कौन सी बैंक में अपनी Loan की प्रोसेस को आगे बढ़ाना है। उसके बाद कौन सा स्टेप आएगा, उसके बाद आपको अपने इनकम और प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स देने हैं नई बैंक में जहां पर आपने फाइनलाइज किया है कि आपको अपनी बैंक को ट्रांसफर करना है। उसके बाद कौन सा स्टेप आएगा, उसके बाद आपकी जो नई बैंक होगी जहां पर आप अपनी Loan को ट्रांसफर करना चाहते हो वो आपकी Loan की प्रोसेस करेगी। उसके बाद कौन सा स्टेप आएगा, उसके बाद आपकी Loan सैंक्शन होगी। Loan सैंक्शन होती है उसके बाद आपको क्विकली आगे नहीं बढ़ना है। उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप आता है और वो है एनालाइज सैंक्शनड कंडीशंस। आपको आपकी जो नई बैंक है वो आपको सैंक्शन लेटर देगी और वहां पर वो सैंक्शन लेटर को आपको क्लोजली मॉनिटर करना है, उसको अच्छे से समझना है, उसको अच्छे से देखना है कि उसमें कौन-कौन सी कंडीशंस दी गई है, सैंक्शन की कौन-कौन सी कंडीशंस है, वो नया रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, नया टेन्योर क्या है और जो आपकी बैंक ने पहले आपको बोला था वही है या उसमें कोई बड़ा सा कोई डिफरेंस है। तो ये जो स्टेप है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। आपको क्विकली अपने सैंक्शन लेटर पे साइन करके अपनी प्रोसेस को आगे नहीं बढ़ा देना है, ये सैंक्शन कंडीशन को आपको अच्छे से समझना है। उसके बाद कौन सा स्टेप आएगा, उसके बाद आएगा फाइनल सैंक्शन, यानी कि अगर आप कोई पर्टिकुलर सैंक्शन कंडीशन में आप कंफर्टेबल नहीं हो तो आप अपनी बैंक को बोलते हो और उस हिसाब से आपकी बैंक आपको अल्टीमेटली फाइनल सैंक्शन लेटर देती है। उसके बाद आपको अपनी Loan का डिसबर्समेंट कराना है, यानी कि आपको अपनी Loan को एक्चुअली में ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पर हर एक स्टेप इंपॉर्टेंट है।